हाँ चलिए, तो आज हम बात करेंगे सिलक्यारा टनल के कोलैप्स से रिलेटेड और प्रमुखता से हम ज्योग्राफिकल एंगल देखेंगे। तो पहले तो बात करते हैं कि सिलक्यारा टनल बनाई क्यों जा रही थी। असल में Silkyara tunnel is a part of a larger national highway project. हम चार धाम, जो भारत के चार धाम हैं, उन्हें कनेक्ट करना चाह रहे हैं। तो ये रीजन है हमारा उत्तराखंड का और यहीं पर हमारे चार धाम मौजूद हैं। In order, first of all you will identify Yamunotri, फिर और आप आगे बढ़ेंगे तो आप गंगोत्री पे पहुंचेंगे, फिर आप केदारनाथ पे पहुंचेंगे और फिर आप बद्रीनाथ पे पहुंचेंगे। कुछ इस ऑर्डर में हमारे चार धाम हैं, हम इन्हें कनेक्ट करना चाह रहे हैं। इसी चीज़ को हम थोड़े ब्लैंक पेज पर देखते हैं तो हम बेहतर समझ पाएंगे। This is our one of the dhams of Yamunotri. यहां पर हमारा एक धाम है गंगोत्री, और उसके आगे जाएंगे तो केदारनाथ, और आगे जाएंगे तो बद्रीनाथ। इन चार धाम को हम टू लेन नेशनल हाईवे से कनेक्ट करना चाह रहे थे। इसी बीच एक कनेक्टिविटी हम कुछ ऐसी प्रोवाइड करना चाह रहे हैं सिलक्यारा से धांडल गांव। इसी के बीच यहां पर कहीं सिलक्यारा है और यहां पर है धांडल गांव। इनके बीच हम टनल कंस्ट्रक्ट कर रहे थे ताकि ऑल वेदर कनेक्टिविटी हो, बर्फबारी के कारण, लैंडस्लाइड के कारण ये रास्ता बंद ना हो। तो इन दो इलाकों के बीच जो टनल बन रही थी वही कोलैप्स हो गई। अब कोलैप्स में एग्जैक्टली हुआ क्या है उसको भी एक बार आप समझिए। ये सिलक्यारा वाला रीजन है, ये टनल हम बना रहे थे जो कि ओपन होनी थी धांडल गांव की तरफ। यहां से खुदाई करते हुए हमारे मजदूर सिलक्यारा की तरफ से खुदाई करते हुए हमारे मजदूर आगे की तरफ बढ़ रहे थे। इतनी टनल बन चुकी है, हमारे मजदूर यहाँ कहीं पर आगे की खुदाई की प्रक्रिया जारी रखे हुए हैं। इसी बीच ये वाला हिस्सा कोलैप्स हो जाता है और यहाँ से पूरी रॉक्स की स्लाइडिंग होकर इलाका बंद हो जाता है। आगे तो पहाड़ है, धांडल धांडल गांव की तरफ तो पहाड़ है, तो हमारे मजदूर ये कोलैप्स हुई रॉक्स और धांडल गांव के बीच ट्रैप हो गए। बाहर कैसे निकाले? तो बाहर निकालने का हमने जो पहले तरीका खोजा, हम ऑगर मशीन लाए। अब ऑगर मशीन क्या होती है? ऑगर मशीन हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग करती है। ये जाएगी इस टनल से अंदर और ये जो एक मलबा इकट्ठा हो गया है, रॉक डेब्रीज आ गई है, स्लाइडिंग हो गई है रॉक्स की, इन्हें काटते हुए हमने सोचा कि एक रास्ता बना देते हैं ताकि हम हमारे मजदूरों को इन रॉक डेब्रीज से बाहर निकाल पाएँ।
ये जो मशीन होती है ऑगर मशीन, असल में इसमें ऐसे हेलिक्स आर्म्स होते हैं, ये हेलिक्स औजार होते हैं, तो ये ऐसे चलती रहती है मोटर जैसी और अंदर ड्रिलिंग करती जाती है, लेकिन ड्रिलिंग वर्टिकल नहीं, हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग। हमने इसका प्रयास करा और हुआ क्या, ये जो ऑगर मशीन का ड्रिल था अंदर तो गया, कुछ हद तक अंदर गया और रास्ता भी बनाया, लेकिन ये बीच में टूट गया, यहाँ से यहाँ तक रास्ता बना और फिर ये फंस गया अंदर। अब इतना तो हम पहुँच गए थे अंदर, और फिर आगे कैसे पहुँचे? तो फिर ऑगर मशीन खराब हो गई। फाइनली कुछ और औजारों से जो अंदर ऑगर की ड्रिल फंसी हुई थी इसे काट काट कर बाहर निकाला, तो ऑगर मशीन को हम हटा देते हैं हमारे सामने से। अब इतना रास्ता बन चुका है मजदूरों तक पहुंचने का। इसके बाद जो थोड़ा सा इलाका बाकी था उसके लिए हमने कल अपनाई थी एक ट्रेडिशनल प्रक्रिया जिसे भारत में बैन कर दिया गया है, उसे हम कहते हैं rat hole mining. Rat hole mining में उतनी ही टनल खोदी जाएगी, वो भी हाथों से और हाथों में मौजूद औजारों से, कि जितने में एक व्यक्ति अंदर जाने का रास्ता बना सके। तो कुछ रैट होल माइनर्स यहाँ से एंटर हुए सिलक्यारा टनल से, ऑगर मशीन ने जितना ये टनल को बना दिया था उसके आगे मूव हुए और हाथों से ये रास्ता बनाते हुए एक नई टनल का निर्माण कर दिया जो मजदूरों तक पहुंच गई। और इसी रैट होल से हमने मजदूरों को बाहर निकाला है। रैट होल माइनिंग बहुत प्रचलित है हमारे नॉर्थ ईस्ट में, जहां कोयले की खदानों में इलीगल माइनिंग इस प्रकार एक व्यक्ति द्वारा सकड़ी टनल बनाकर, और टनल किसी मशीन से नहीं, हाथ से मिट्टी को खोद खोद कर बनाई जाती है। एनजीटी ने, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इस प्रकार की रैट होल माइनिंग को बैन कर दिया है, लेकिन इसमें हमने इस्तेमाल करा है क्योंकि हाईली एडवांस टेक्निक्स काम नहीं कर रही थी। तो ये बात हुई रैट होल माइनिंग की। फिर दूसरी बात कि इस इलाके में क्या टनल बनाना उपयुक्त है, तो इसका जवाब मिक्स है। एक बहुत बड़ी डिबेट है डेवलपमेंट की और एक डिबेट है एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी की। हम दोनों का संतुलन बनाकर टनल बना रहे हैं कि एनवायरनमेंट को भी प्रोटेक्ट कर पाएँ, टूरिज्म कैरिंग कैपेसिटी से ज़्यादा ना हो और साथ में डेवलपमेंटल एस्पिरेशंस भी इलाके की पूरी हो पाएँ। एनवायरमेंटली ये इलाका बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन के लिए क्यों सूटेबल नहीं है, उसे भी एक डायग्राम से समझते हैं हम। असल में हमारा जो यमुनोत्री है यहाँ कहीं पर मौजूद है, समवेयर अलोंग ग्रेट हिमालयाज।
और इसके थोड़ा नीचे उतरेंगे आप मसूरी की तरफ तो ये है हमारे मिडिल हिमालयाज। ग्रेट हिमालयाज और मिडिल हिमालयाज के बीच एक फॉल्ट मौजूद है, इसे हम कहते हैं, एक दरार मौजूद है, ऐसा समझिए एक फॉल्ट मौजूद है, इसे हम कहते हैं मेन सेंट्रल फॉल्ट या main central thrust. It is highly prone to earthquake. ये जो मैंने जिगजैग दरार बनाई है, it is highly prone to earthquake. अब अगर आप यहां पर कोई टनल भी बनाएंगे और अगर थोड़ा भी मूवमेंट हुआ इस इलाके में तो आपकी टनल का हिस्सा कोलैप्स करने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। तो इसी कारण से जनरली बहुत highly elevated projects of engineering यहाँ पर बहुत बड़ी जियोलॉजिकल स्टडी के बाद ही एग्जीक्यूट होते हैं। एक और खतरा है कि इसी दरार में, मेन सेंट्रल फॉल्ट की दरार में जो ग्रेट और मिडिल हिमालय के बीच है, यहीं पर एक शहर भी बैठा हुआ है, यह है Joshimath. It is highly prone to earthquakes and ISRO has said कि जोशीमठ वोंट सर्वाइव लॉन्ग, वो धीरे धीरे धंसता चला जा रहा है क्योंकि एक दरार पर बैठा है। इस फॉल्ट के होने के कारण ये पूरा region highly prone to landslide है, हाईली प्रोन टू अर्थक्वेक है। इसके साथ अगर कहीं से बरसात आ जाए या फिर कोई ब्लास्ट करे जाए रास्ता बनाने के लिए तो लैंडस्लाइड की संभावना और बढ़ जाती है। इन्हीं सब कारणों में से कोई एक कारण रहा होगा कि सिलक्यारा टनल कोलैप्स हो गई। तो I hope आपको थोड़ा बहुत ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव मिला होगा कि सिलक्यारा टनल और उससे रिलेटेड क्या ज्योग्राफिकल एंगल है। Thank you.